दोस्तों, मैं Rammu Singh, शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश से नहीं जाएँगे। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश नहीं छोड़ेंगे। शिवराज सिंह चौहान हारने के बाद हार नहीं पचा पा रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी यह सोचकर चल रही है कि शिवराज सिंह चौहान हार कर भी जीत गए हैं। दोस्तों, शिवराज सिंह चौहान ने हार के बाद कहा कि वह केंद्र में नहीं जाएँगे, वह एमपी में रहकर ही राजनीति करेंगे। यह एक बात। दूसरी बात, चुनाव में मिली हार के बाद अब शिवराज सिंह चौहान एक आभार यात्रा पूरे प्रदेश में निकालने की तैयारी कर रहे हैं। तैयारी कर नहीं रहे, तैयारी हो चुकी है, सिर्फ तारीख का ऐलान होना बाकी है। अभी चुनाव परिणाम आए दो दिन नहीं हुए दोस्तों, और शिवराज सिंह चौहान ने आभार यात्रा की प्लानिंग कर ली है। शिवराज सिंह चौहान जब सत्ता में थे तो उन्होंने नर्मदा यात्रा निकाली, जन आशीर्वाद यात्रा निकाली, जनादेश यात्रा निकाली। अब वह इन या, तीन यात्राओं के दौरान लगभग डेढ़ सौ से ज्यादा सभाएँ भी मध्य प्रदेश में कर चुके, लेकिन प्रदेश के बावन जिलों में अब आभार यात्रा निकालेंगे, जिसकी तैयारियाँ भारतीय जनता पार्टी ने शुरू भी कर दी हैं। जल्द ही तारीखों का ऐलान हो जाएगा कि शिवराज सिंह चौहान की यह या, या आभार यात्रा किस जिले में किस तारीख को और कहां-कहां किस-किस विधानसभा से होकर गुजरेगी। दोस्तों, मुझे यह लग रहा है कि एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने इस आभार यात्रा के द्वारा लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा दिया है, लोकसभा चुनाव की तैयारी कर दी है। इससे यह भी आभास होता है कि भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में लोकसभा का चुनाव शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में ही लड़ेगी। शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में ही लोकसभा का चुनाव भारतीय जनता पार्टी लड़ने का मूड दिखा रही है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि वह बहुत ज्यादा अंतर से मध्य प्रदेश में चुनाव नहीं हारी है। वोटों का प्रतिशत बहुत ज्यादा नहीं था, सिर्फ कांग्रेस ने सीटें कुछ ज्यादा हासिल करके सत्ता हासिल कर ली है, सत्ता में वो का, सत्ता पाने में कामयाब हो गई है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में ही लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रही है और उनकी यह आभार यात्रा लोकसभा चुनाव के दृष्टिकोण से ही निकाली जा, निकाले जाने की तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं। दोस्तों, बहुत जल्दी शिवराज सिंह चौहान की एक और यात्रा मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी, लेकिन इस बार इस यात्रा में एक फर्क और देखने को मिलेगा। वह फर्क यह होगा कि जनादेश यात्रा, जन आशीर्वाद यात्रा और नर्मदा यात्रा में मध्य प्रदेश की सत्ता में शिवराज सिंह चौहान रहे और पूरी सरकारी मशीनरी उनके साथ लगी हुई थी। आज ही एक खबर अखबारों में यह छपकर आई है कि इन यात्राओं के दौरान जिन बसों को गवर्नमेंट के अधिकारियों ने भीड़ ढोने में लगाया था, उस समय तो उन बस ऑपरेटर्स को डीजल्स की पर्चियाँ दे दी गई, लेकिन अब इन बसों का किराया कौन वहन करेगा? किराए के लिए अब यह बस ऑपरेटर्स परेशान हैं। भारतीय जनता पार्टी क्या उन्हें यह किराया देगी? अगर नहीं देगी तो अब उन्हें भीड़ जुटाने में भी बहुत मुश्किल होगी। लेकिन दोस्तों, एक बात और अहम है, अब भारतीय जनता पार्टी सत्ता से जब नीचे आ चुकी है तो उन्हें सबसे ज्यादा संगठन और कार्यकर्ता नजर आएँगे। लेकिन जब तक वह सत्ता में थी उन्हें न कार्यकर्ताओं से मतलब था, न कार्यकर्ताओं के किसी काम से मतलब था। संगठन में भी ओहदे दे दिए जाते थे, लेकिन ओहदे देने के बाद शायद ही किसी ओहदेदार का काम सरकार ने किया हो। दोस्तों, यह वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।